रामन का दर्बार में प्रवेश इश्वर के आशिर्वाद से भी विजयनगर दर्बार में प्रवेश करना इतना आसान नहीं था इसलिए रामन एक अच्छे मौकी की तलाश में था एक दिन सुभा रामन ने राजगुरु को नदी पर स्नान करते हुए देखा उसी वक्त रामन के मन में एक योजना साकार हुई उसने राजगुरु के कपड़े उठा कर उन्हें एक बड़े पत्थर के पिछे चुपा दिया राजगुरु जब स्नान करके लोटे अरे ये क्या? मेरे कपड़े कहां गए? यहीं तो रखे थे रामन ने बाहर निकल कर राजगुरु को प्रणाम किया प्रणाम गुरुजी आपके कपड़े मेरे पास है वो तो मैं आपको लोटा दूँगा पर मेरे एक शर्त है आपको मुझे अपने कंधों पर बिठा कर ले जाना होगा राजगुरु को बहुत कुस्सा आया लेकिन उन्हें अपनी कपड़े वापस चाहिए थे तो उन्हें मानना ही पड़ा ठीक है मैं तयार हूँ रामन को कंधों पर बिठा कर राजगुरु राजमह से गुजर रहे थे राजा ने उन्हें देखा तो उसे बहुत कुस्सा आया उसने अपने सैनिकों को बिलाया सैनिकों, देखो कोई राजगुरु के कंधों पर सवार होकर जा रहा है उस आदमी की जमकर पिठाई करो और राजगुरु को मेरे पास लेकर आओ यहाँ थोड़ी दूर जाकर रामन राजगुरु के कंधों से उतर गया मुझे क्षमा कीजे गुरुजी, गलती हो गई, पर मैं उसे सुधार ना चाहता हूँ चलिए, अब मैं आपको अपने कंधों पर बिठा कर आपके घर ले चलता हूँ ठीक एवच, इश्वर तुमारी रक्षा करे रामन राजगुरु को अपने कंधों पर उठा कर चलने लगा सैनिकों ने जब उन्हें देखा, तो उन्हें राजगुरों को जबरदस्टी नीचे उतारा तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे राजगुरु के कंधों पर बैठने की गुरुजी, महराज ने आपको राजमहल बुलाया है अरे वा, मैं तो इसी मौके की प्रतीक शकर रहा था इस प्रकार दर्बार में दाखिल होने की रामन की योशना सफल हो गई